तो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू मैं यूटूब चालेल फ्रेंड्स आज मैं आपको एक सिंपल सा बैक नेक डिजाइन बना कर बताऊंगी तो चलिए हम इसकी कटिंग करते हैं तो कटिंग हमें करनी है तो हमें नेक कितनी रखनी है इसकी लंबाई तो वह हम रखेंगे 9 यह इधर से हम कर लेंगे 2.5 इंच पर इधर भी हम 2.5 इंच ले लेंगे यह अब हम इसको सिधा लाइनिंग करेंगे इसकेल की सायता से इस तरीके से अब इसमें हम मटकर डिजाइन कटिंग करेंगे तो अचलिए अब इसको हम कटिंग करते हैं इस तरीके से हमें काटना है तो वो काट लेता है तो इस तरीके से इसके कटिंग हो गई है अब इसको हम ओपन करके दिखाते हैं तो देखिए फ्रेंस इस तरीके से यह डिजाइन कटा है अब इसमें डिजाइन कैसे बनेगी वो देखिए तो फ्रेंस इसके लिए हमें पट्टी काटनी होगी तो वो पट्टी हम इसमें उडेब काट लेंगे तो हम उसको काटते हैं इस कपड़े से तो इस तरीके से हम इसके की साहता से ड्रो कर लेंगे तो वो ड्रो कर रहा है है इस तरीके से वनी चोड़ी काटना है कर देखें इस तरीके से इपस कट कर लेते हैं तो प्रिंच हम दो पटिया काट लेंगे पटिया कंट गए हैं और से इस त्रीके से बन करके हैं यह इस तरीके से है करेंड्लिंग बना लगाएंगे इस तरीके से तुछ बैगल अब तो फ्रेंस पहले यह वाले पट्टी को हम जोड़ लेते हैं इस तरीके से हम इसलिए इसमें जोड़ लेते हैं यह हमने जोड़ कर लिया है तो देखिये हो वे इस तरीके से हम इसको कट कर लिया है तो फ्रेंट्ट्ब अब इसको पटिया लेते हैं नेक पर यह हमने पटी ले लिए इस पर दूजा है अब इस तरीका से और इसको हमें बैक साइड से लगाना है त्य으면फ़ आद से लगाना है तू यह पर्ला हम देख लेंगे सीधा और बाइक साइक वाला है अब Кल बैक साइद वाले में आटैज्ड करना है तो friends इसको आटाइस हम कैस करेंगे वो देखिए तो इस तरीके से हमने रख लिया है इसको ये देखिए और रखने के बाद इसको हम इसमें पहले स्टीच कर लेंगे इसको इसमें स्टीच करते हैं इस तरीके से बिल्कुल बड़ाबर करके कर लेरा इस तरीके से यह वाली पटिया को हम लगा रहे हैं यह देखिए पुरल लग जाएगा तो बताएंगे फिर यह वाली पटिया को हम उपर से अटेक्ट कर रहे हैं कर लेंगे तो देखिए इस तरीके से पट्टी जाइंड हो गई है अब इसकी डिजाइनिंग बनेगी अब इसको हम कट करेंगे इस तरीके से हम पूरे में पहले लगा लेंगे तो इस तरीके से में कट कट लगा लिए हैं अब देखिए इसको हम सीधी तरफ लेंगे तो इस तरीके से में करके पहले हम एक स्लाई लगाते हैं तो वह स्लाई हम लगा कर दिखा रहे हैं तो चलिए यह स्लाई इस तरीके से हमें करते हुए लगाना है तो पहले हम वह स्लाई लगा लेते हैं तो इस तरीके से तो यह देखिए उपर से हमने पटिया लगा कर सलाई लगा ली है यह इस तरीके से अब इसमें जो डिजाइनिंग बनेगी वो इसके अंदर लगेगी तो वो डिजाइन अब चलिए लगाते हैं इसी से बनाएंगे तो देखिए इस तरीके से हम कट कर ले रहा है इस तरीके से मोर लिया इस तरीके से मोर करके और जो इक्स्ट्रा होगा उसको पहले कट करेंगे इस तरीके से यह कट हो गया है अब इसमें हमें डालते जाना है और इस तरीके से स्टीचिंग करते जाना है तब वही स्टीचिंग अब शलिए करके दिखाते हैं यह सिंपल है बट बहुत प्यारा डिजाइन बनने के बाद लगता है तो यह इस तरीके से तब शलिए इसको इसमें डालकर स्टीच करते हैं इसे तरीके से पूरे को करना है इस तरीके से चमाद करेंगे एंगे यह और इस तरीके से यह ऐनोची से करेंगे ये और जो इस्ट्रा है पहले उसको फिर कट करेंगे ये इस्ट्रा वाले को मुने कट कर लिया है फिर इसके अंदर डाल देंगे हाफा फिंच का डिश्टेंस रखते लिए में डालना है बिल्कुल बड़ावर से नहीं डालना है तो वो डालते हैं इसके अंदर इस तरीके से डालकर और चलाई लगा देना है इस तरीके से सबको इसी तरीके से डालना है इस तरीके से चरकोर काट लेते हैं इस इससे सबको काटना है और हमें बनाते जाना है इस तरीके से इस तरवाला को फिल काट ले जाना है फिल्स में डालना है इस तरीके से तरीके से बनाते जाना है और हमें डालते जाना है जो एक्स्ट्रा है इसको में कट कर लेना है इसमें डालकर हमें इस्टीज कर देना है देखे इस तरीके से डल रहा है इस तरीके से इस्टीज कर लेंगे इस तरीके से इस्टीज कर लेंगे इस तरीके से इस्टीज होते जा रहा है डिजाइन इस तरीके से इसको बनाएंगे इस पहले में चौपोर काठ लेना रहता है और इस तरीके से इसको बनाएंगे इस तरीके से डाल देंगे इस तरीके से इस तरीके से फिर लेंगे इस तरीके से इसको बनाएंगे इस तरीके से इसको बनाएंगे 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 इसको बना इस तरीके से हमने डाल लिया फिर हमें इसको कट करना है इसके अंदर डाल देना है इस तरीके से अब हमारी लाश्ट वाली है उस तरीके से फिर इसको भी हमें अंदर डालते जाना है पर इसको डालकर स्लाइनर आलेना है तो देखे फ्रेंच इस तरीके से डिजाइन लग चुका है इस तरीके से इसमें डिजाइन बना है तो यह अच्छे देखेश अब इसमें हम नारा लगा कर taper देखेश्च मेकि सम्राइब बना लगांगा तो फ्रेंट्स इस तरह से बांधने वाला डोड़ी रेडी है अब इस वाली डोड़ी को हमें उसमें अटाइच करना है तो वो करते हैं तो फ्रेंट्स देखे इस तरीके से हमने बांधने वाली डोड़ी लगा ली है जो एक्षटरा धाग है उसको हम कट कर लेते हैं तो यह हमने कट कर लिया है, यह देखिए कितना प्यारा डिजाइन बन गया, अब इस तरीके से इस डोड़ी को हम बांध लेंगे, देखिए कितना प्यारा लग रहा है, बांधनी के बाद में काफी कुपसुरत लग रहा है, तो फ्रेंड्स यह डिजाइन देखिए कैसा लग कर रहा है तो फ्रेंड्स इसकी कटिंग इस टीशिंग आपने देख लिया अगर कुछ पुछना है तो फिर कॉमेंट करें फिर मैं बताऊंगी तो फ्रेंड्स हमारे यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए अपने दो